नमस्कार आप सुन रही है रेडिय हिंद्रस्तान मैं मनीशा आज आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसा कारिक्रम जिसमें मिलेगी आपको जलत भारतिय संस्कृती की महांता की मित्रो भारतिय संस्कृती अनादी काल से ही सम्रद और अत्यंत उन्नत रही है और उसकी महांता की तो क्या ही कहने लेकिन हमारा वर्तमान समाच हमारी नई पीड़ी और हमारी अपनी ही पीड़ी हमारी संस्कृती की इस महांता के सभी पहलियों को नहीं जानती आप अरिजित ह तो आज उसी सोई हुए, खोई हुए पन्नों से मैं लेकर आई हूँ, गूगल बाबा से कुछ जानकारी अपनी इस भारते संस्कृती के बारे में. मित्रो हमारे देश में भोले नात के कई मंदिर हैं जिनका इतिहास आलोकिक और अद्भुत है. इन्हें से एक मंदिर है जो बसा है केरल में. कहा जाता है कि यह मंदिर केलाश परवत का प्रतिने रिद्व करता है और इसके दर्शनों के लिए श्रधालू दूर दूर से आते हैं. इस मंदिर का नाम है वडग कुम नाथन मंदिर. इसमें इस्थाफित शिवलिंग का अविशे एक घी से किया जाता है. इसके चलते मंदिर का शिवलिंग हमेशा ही घी से ढगा रहता है. जैसे कि मैंने आपको बताया कि पारंपरिक मानेताव के नुसार इस शिवलिंग को के परवत का प्रतिनिधि करता माना जाता है इसके अलावा यही एक ऐसा मंदिर है जहां पर शिवलिंक दिखाई नहीं देता भगतों को केवल यहां पर घी का टीला ही नजर आता है हैरान करने वाली बात यह है कि यह घी कभी भी पिखलता नहीं है वड़कुमनातर मंदिर के सारी महान कथाई जुड़ी हैं इस जगह को आदी शंकराचार्य जी के जनम इस्थली के रूप में भी जाना जाता है इसकी अलावा मंदिर को नैशनल मौनिमेंट की उपादी भी प्राप्त है वड़कुमनातन मंदिर में शंकर नरायन की मूर्ती भी है जिसमें शिवजी और शुरि हरि विश्रू एक ही सरूप में नजर आते हैं लेकिन इस मंदिर की एक बहुत ही अद्बुत विशेष्टा है और वो क्या है कि इस मंदिर की दिवारों पर उकेरी हुई गरबस्त शिशू की प्रस्तर प्रतीमा जैसकि आप वीडियो में देख सकते हैं यहां पर जो तस्वीरे लगी हो ही है वहां ये दिखा रही है कि हजारों साल पहले जब एक्सरे की खोज भी नहीं हुई थी ओफिशली जैसकी कहा जाता है आजकल की आधुनिक दुनिया में हमारी संस्कती में ये पता था कि गर्भस्त शिशु की प्रती महीने कैसे ग्रोथ होती है और उसका क्या रूप क्या फॉर्म होता है ये मंदिर की दिवारों पर उकेरा गया है कल्पना करिये सोचिये जरा एक्सरे की खोज से हजार साल पहले ये जानकारी उस समय के लोगों को कैसे मिली होगी तो ये एक बानगी है ये जलक है कि जो लोग हमारे धर्म हमारी सनातन संस्कृती पर क्वेश्चन मार्क लगाते हैं हमें रोडिवादी कहते हैं कि हम कितने साइन्टिफिक थे जब पूरी दुनिया ना लिखना जानती थी ना पढ़ना जहां पर सब्वेटा का सूरज का सवेरा हुआ ही नहीं था और हमारी संस्कृती विकास के सूरज से नहाई हुई थी और मंदिर की इस मंदिर की दूसरी दिवारों पर भी गर्भस्त शिशु के हर माइने की इस्तिती की प्रतीमा उकेरी हुई है ये एक उधारण है ये एक एविडेंस है उन सभी लोगों के लिए जो क्वेश्चन मार्क लगाते हैं हमारे सनातन धर्म की महांता पर उसकी विज्ञानिकता पर तो सनातन धर्म संसार का सबसे प्राचीन पहला और आखरी विज्ञानिक धर्म है धर्म कहे या जीवन शेली ये आप कहे डिसाइड करिये सनातन ने ही विश्व को विज्ञान दिया और आज का विज्ञान सरफ एक शिशू है शिशू है हमारे सनातन धर्म की विग्यानिक्ता के आगे हमारा धन जो हमें जीने की कला सिखाता है हमारे चार वेद जिन में छिपा हुआ है सारे संसार का ज्यान का सार सारे ज्यान का सार अर्थ शास्त्र हो या व्याकरण दर्शन शास्त्र हो या चिकित्रा शास्त्र कुछ भी किसी भी प्रकार का ज्यान हो उन सभी का सार उन सभी का स्रोत उन सभी का उद्गम इस्थल हमारा सनातन धर्म ही है हमारे रिशी मुनी जो की विज्ञानिक थे और अनुसंधान करता भी थे और उन्होंने अपने जीवन दर्शन से जीवन के समग्र पहलुओं को हर तरीके से बताया और जरूरत है तो हमें उसे फिर से जानने की उससे जुड़ने की मेरी बात पर आपको भरूस अना हो तो विजिट करिए इस मंदिर में खुद देखिए वीडियो में ये तस्वीरे आप देख सकते हैं तो दोस्तों आपको ये जानकारी कैसी लगी कॉमेंट बॉक्स में लिखकर बताईए मिलती हूँ आपसे एक नए कारेकरम के साथ एक नए खोज के साथ तब तक सुनते रहिए रेडियो हिंदुस्तान और करते रहिए अपना काम